हैफट के चेर्मेन केलाश भगत ने कहा कि वा पंजाबी समाज भाजपा पार्टी के साथ खड़े हैं और विधान सभा चिराओं में भाई लीला राम को जिताने का काम करेंगे लीला राम को एक बार फिर विधान सभा में भेजने का काम करेंगे क्यालाज भगत ने कहा कि हर पार्टी में उम्मिद्वार कई होते हैं लेकिन टिकेट एक ही को मिलती है लेकिन सभी का धर्म बनता है कि जिसको टिकेट मिली है उसका साथ दें क्यानाज भगत ने कहा कि भाजप सरकार में हमने हर आप दिवा व्यापारी की समस्या का हल करने का काम किया है उपने साथ रखने का काम करेंगे और पूरी तरी के से मुकाबला करेंगे तो तहां देखते हैं कि पार्टी निश्चित रूप से जीत की तरफ जाएगी और दुबारा अर्याना प्रदेश के अंदर पूरी सरकार बनाएगी हमारा परचार क्या हमने तो कल भी पूरा दिन शेयर के अंदर लगाया है और हम पूरांते रूप से विधायक के साथ पूरी अच्छे तरीके से लग के उसको जिदाने का काम करेंगे क्यों कि बजार में चर्चा थी कि कि यलाश बगत करेंगे नाराथ है अबू लिला रामकर टिकट मिलने से किलाश बगत कुछ दोड़ में थे तो टिकट के हकमें भी नहीं था इस बार मैंने शुरू से यह बात कह रखी थी कि जिसको भी पार्टी टिकट देगे बेजी के उसको जिताने का सिर्फ काम करूँगा अब लगातार मंडी भी आपके साथ रहती है और मंडी फैसला करती है कि पापलीक जो है फेसलरर पब्लिक ने लेना होता है पर हमारी कोशित पूरी एई रहेगी कि विदायक हमारा निष्चीत रुप से जीत के यहां से जा mirror देखो बाजपा की तरफ से ज्वाइनिंग बाजपा की तरफ से भी अच्छी आएंगी अभी दिन कितने हुए हैं दो ही दिन सारे हुए हैं और हर आदमी शुरू में कोशिश करता है कि हर परसनल जाके जिनसे मिला जा सकता है उनसे मिलने का काम करता है वो अपने पूरन ते रूप से सारे साथी जो हैं वो लगे हुए हैं और पर एक एक करके सब को मिलने का काम कर रहे है देखो जहां तक हर्याना प्रदेश की विकास की बात है मेरे ख्याल में जितना अच्छा विकास और जितनी हाईवेज की सड़कें बीजेपी के राज के अंदर बनी हैं उससे पहले कुछ मिनी थी जहां तक मेरे को मन्य मुख्य मंत्री शिरी मनोडलाल जी ने हैफ़ड का एक डिपार्टमेंट दिया था और हमने जिमिदार के लिए अपने वेपारी के लिए उसके अंदर काम करने की कोई कसर नहीं छोड़ी जिमिदार को पूरा रेट देने का काम किया जिसमें हर्याना परदेश के टोटल पूरे किसानों को 20-20 जार रपे का ठेका बड़ा और जिसमें पूरे किसान जो है वो खुश रहा इस से ज़्यादा सरकार जो है क्या दे सकती है पूरे इंदोस्तान के अंदर एक बारतिय जनता पार्टी ऐसी है हर्याना परदेश ऐसा है कि हर फसल के उपर MSP पर माल परचेज किया जा रहा है जब कि बाकी परदेशों में सिरफ दो-दो फसलों पर MSP है और किसी फसल पर MSP नहीं है जिविदर को पूरन तहरूप से सब सहुलित दी जा रही है गरीब आदमी के लिए पूरी सहुलित दी जा रही है गरीब आदमी को हर तरह की सहुलित मन्य प्रदानमंत्री नेंदर मोदी जी की तरफ पूरे इंदोस्तान में दी जा रही है आपने देखा है कि 80 क्रोड जनता को अगले 5 साल के लिए भी राशन देने का काम किया कि कोई भी गरीब आदमी जो है वो भूखाना सोच के तो कलाशी पांस अक्तुबर पर जैसे वोट होगी लोग अपने मत का प्रियोग करेंगी तो तमाम कैठल वास्यों से क्या अपील आप कि रहेंगे नहीं मैं तो यही अपील करूंगा कि भारतिय जनता पालिटी को वोट दें और निश्चित रूप से सरकार बनाने का काम करें